दोस्तों हमारे आसपास जब कभी आग लगती है तो हम उस पर एक स्प्रे डालते हैं जो कि एक सिलेंडर पे भरा हुआ होता है, जिसका कलर लाल रंग का होता है। आप सभी ने देखा ही होगा कहीं ना कहीं पेट्रोल पंप, किसी फैक्ट्री या किसी दुकान पर। तो दोस्तों क्या आपको पता है कि ये fire extinguisher हर जगह अलग अलग होती है? हमें नॉर्मल तौर पर लगता है कि ये सेम ही है, लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों। तो दोस्तों आइए जानते हैं अलग अलग तरह के fire extinguisher के बारे में। दोस्तों गर्मी के मौसम में आग लगने की घटना सामान्य तौर पर बढ़ जाती है। इस मौसम में ज़्यादातर खेत में खड़ी फसलों में आग लगने की घटनाएं सामने आती हैं। वहीं कई बार बिजली के उपकरणों से होने वाले शॉर्ट सर्किट से भी आग लग जाती है। आपने दमकल विभाग के लोगों को fire extinguisher के जरिए आग पर काबू पाने की कोशिश करते हुए देखा होगा, लेकिन क्या आपको आपने कभी सोचा है कि ये एक्सटिंग्विशर कितने प्रकार के होते हैं? क्या ये सभी सेम होते हैं कि अलग अलग होते हैं? तो दोस्तों fire extinguisher का इस्तेमाल आग लगने वाली स्थिति पर निर्भर करता है। पेपर, कपड़े, लकड़ी में लगी आग पर काबू पाने के लिए गैस में लगी आग को बुझाने वाला एक्सटिंग्विशर का इस्तेमाल नहीं किया जाता है। एक्सटिंग्विशर का अलग अलग प्रकार का काम भी अलग अलग है दोस्तों। तो आइए जानते हैं इन एक्सटिंग्विशर के बारे में विस्तार से। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं foam extinguisher की। दोस्तों पेट्रोल, डीजल या किसी ज्वलनशील पदार्थ में लगी आग को बुझाने के लिए foam extinguisher का इस्तेमाल किया जाता है। foam extinguisher पर क्रीम कलर का लेवल होता है दोस्तों। इस एक्सटिंग्विशर के इस्तेमाल से पेपर और कपड़ों में लगी गंभीर आग को भी बुझाया जाता है। अब बात करते हैं water extinguisher की। दोस्तों water extinguisher का इस्तेमाल आग बुझाने में सबसे ज़्यादा किया जाता है। इसके इस्तेमाल में आने वाले खर्च भी काफ़ी कम होता है। दोस्तों आपको बता दें कि आग के प्रभाव के हिसाब से water extinguisher का इस्तेमाल करने के लिए अलग अलग पॉइंट्स का उपयोग किया जाता है। अब बारी आती है पाउडर एक्सटिंग्विशर की। दोस्तों इस एक्सटिंग्विशर का इस्तेमाल कई रूपों में किया जाता है। वैसे इस एक्सटिंग्विशर का मुख्य उपयोग बड़े इमारत के भीतर किया जाता है। पाउडर एक्सटिंग्विशर वैसे जगहों पर उपयोग में लाया जाता है जहां किसी अन्य तरह के एक्सटिंग्विशर का इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। दोस्तों पाउडर एक्सटिंग्विशर पर नीले रंग का लेवल होता है। अब बात कर लेते हैं कार्बन डाइऑक्साइड एक्सटिंग्विशर की। दोस्तों ऐसे एक्सटिंग्विशर का उपयोग वैसी जगह पर किया जाता है जहां बिजली के ज़्यादा उपकरण हो। किसी कंपनी के सर्वर रूम में लगे आग को बुझाने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड एक्सटिंग्विशर का इस्तेमाल में लाया जाता है। दोस्तों कार्बन डाइऑक्साइड एक्सटिंग्विशर पर काले रंग का लेवल होता है। इसके इस्तेमाल से आग पर बहुत जल्दी काबू पाया जा सकता है। हालांकि कार्बन डाइऑक्साइड एक्सटिंग्विशर अन्य एक्सटिंग्विशर के मुकाबले काफ़ी महंगा होता है। अब बात कर लेते हैं सबसे आखिरी एक्सटिंग्विशर के बारे में, जिसका नाम है wet chemical extinguisher.
दोस्तों, खाने के तेल से लगने वाले आग को बुझाने के लिए wet chemical extinguisher काफ़ी असरदार है। अगर इस एक्सटिंग्विशर का ठीक तरीके से इस्तेमाल किया जाए तो यह काफ़ी प्रभावी होता है। दोस्तों, wet chemical extinguisher पर पीले रंग का लेबल होता है।